दोस्तों आप देख सेकतों एक induction है और इसमें IGBT short हो चुका है तो आज हम कुछ नए तरीके से बताऊंगा आपको कि कौन सा IGBT लगाना चाहिए इससे पहले मैंने दो वीडियो बना चुका हूं कि IGBT का gate में कोई भी अगर gate में वाल्ट रहेगा तो आपको ट्रेंजिस्टर जैसे कि आपको अभी मैं बता देता हूं कि आप देख सकते हूं यहाँ पर अगर gate में बॉल्टिज रहेगा यहां पर IGBT लगा हुआ रहा था गेट में अगर वॉल्टिज मिल गया तो इसका मतलब कि इसमें जो लगे अंपियर बढ़ गया है जिसके कारण IGBT लगाते ही सौट हो जाते हैं तो मैंने दूसरा वीडियो में दूसरा कारण भी बता दिया लेकिन आज जो तिसरा वीडियो है आज बहुत ही जवर्दस में तरीका बताने बाला हूं कि क्यों सब कुछ ठीक है कोई भी टंजिस्टर उकलर सौट नहीं है गेट पर into सौट कर वाज नहीं मिल रहा है पिर इसे ठीक है फिर भी setup किаете जो है सौट हो रहा है लेकिन आज हम बताएं कि क्यों सौट हो रहा है एक दो दीन चनने के बाद एगन जंद सबढ़ा है तो आज हम सही तरीके बताएंगे कीوقा बता हैं टेका क आप IGBT लगाओगे तभी जो है जाकर IGBT आपका नहीं जलेगा शौट नहीं होगा अगर उससे ज्यादा भी ओट का लगा दिजिएगा तो भी वह बहुत अच्छा है उसमें लास्टिंग बढ़ जाएगा लेकिन अगर कम ओट का आप IGBT लगाते हो तो आपका क्या होता IGBT शौट हो जाता है तो चलिए दोस्तों आज मैं इस इंडेक्शन के अंदर जो IGBT खराब है उसको हम आपको चेंज करके दिखाने बाला हूं कि कितना वाटेज का है और आपको वाटेज जो है किस तरह से पता करना है आज पूरा डीटेल में मैं आपको बताने बाला हूं तो आज मैं चलिए इसी इंडेक्शन में बताता हूं कि किस तरह का वाटेज पता करते हैं और कौन सा वाटेज का इस इंडेक्शन में कोई भी इंडेक्शन हो आप जो कोई भी आप इंडेक्शन बना रहे हो तो कितना वाट का IGBT है और कितना वाट का लगाना चाहिए LGBT चेंज करने से पहले आप से रिक्वेट्स है कि आप अगर मेरे चैनल में नहीं हो तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राप कर लिजिए और बेल बटन को दबा दिजिए तब इस तरह का जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकसन जाएगा और वीडियो को एक लाइक करना ना भूले दोस्तों चलिए हम वीडियो को स्टार्ड करते हैं तो सबसे पहले हम इसके अंदर जाते हैं मैंने पहले ही खोल के रखा हूं सब कुछ नट तकि वीडियो बढ़ा ना हो और आपको बोर ना लगे तो दोस्तों अब देख सकतो यह व गजये हमाइग को तीन लेगों को मैंने डिसोलडर कर दिया मैंने यह इसको बाहर निकाल लेते हैं आपको इसका वॉटेस में निकालते हैं आप मैंने जो IGBT को मैंने विल्कुल फ्री कर दिया, डिसॉलरिंग कर दिया हूँ, अब देख सकते हो, और इसको मैं बहुत अच्छी तरह आसन तरीके से बहार निकाल लिया, तो आप देख सकते हो, IGBT निकाल गया, यहां पर आप देख सकते हो दोस्तों, यह बहुत ही का IGBT हो, तो हीट सिंग का काम है, इसका जो हीट होते हैं, जो गरम होते हैं, इसको ठंडा करते हैं, ठीक है, इसको गरम को कम कर देते हैं, इसलिए हीट सिंग लगाते हैं, आप दोस्तों हम क्या करेंगे, इस IGBT लगाने से पहले इसका ओट हम देखेंगे, तो चलिए पहल तो यह 20N लिखा हुआ है, उसके बाद 136FDL, ठीक है, तो आपको जो 20 लिखा हुआ है, फार्स में 20N लिखा हुआ है, इसका मतलब यह 20 Ampere का है, तो इसमें जो लगा हुआ था, इस इंडक्सन के कीट में, यह 20 Ampere का है, और 20 Ampere का मतलब होते है, यह 2000W तक यह काम करेगा, अ हम 15 N लगा देंगे, तो ओ 15 Ampere का होता है, और इस इंडक्सन में काम नहीं करेगा, आदा घंटा, एक घंटा, यह दो दिन बाद यह सौट हो जाएगा, तो हमको यहां 20 N ही लगाना है, या तो इस से ज्यादा N का लगाना है, तो चलिए हम कौन सा IGBT लेते हैं, और इसके ज सौट है, या सही है, ठीक है, तो देखिए, मैं बारी-बारी से लीट को लगाता हूं, तो वीप का साउंड सुनाई देखिए, तो यह तीनों लेग में यह सौट हो चुका है, तो यह सौट है और यह 20 वाट का है, आपको याद रखना है, अब हम इसके जगा कौन सा लगात है, यहां आपको दिखाते हैं, चलिए, तो आप देख सकतो हो, फिर्स मैंने एक आईजी भीटी लिया, यह मैंने दुसरा इंडक्शन से खोला, क्योंकि पुराना वाला आईजी भीटी है, और मिल जाता है, पुराना इंड़क्शन से, मार्केट में मिल जाता है, यह ज़् पहले का नंबर है जहां पर मैंने पहले बताए कि 20 एन लिखा हुआ था और यहां 25 एन लिखा हुआ है इसको हमको देखना है तो यहां 25 एन लिखा हुआ है मतलब यह 25 अंपियर का है तो यह नहीं 25 वाट तक यह काम करेगा तो इसमें हम आराम से लगा सकते हैं क्योंकि इसमें 2000 वाट का लगा हुआ था बीस आम पेयर का लेकिन हम इसमें चुटी को ज्यादा हीट होने नहीं देगा यह इंग के साथ यह लगा रहेगा ठीक है तो इस तरह से आपको पेश्ट लगा देना है अब देखोगे की यह मार्केट में मिल जाता है तो चलिए हम इसको पेश्ट लगा लेते हैं तो फ्रेम्स अपने देखा मैंने किस तरह से कस दिया जो मैंने हीट सिंग वाला पेस्ट लगा के इस हीट सिंग के साथ नट है नट से मैंने कस दिया इसको आपको भी इसी तरह टाइट करके कसना है और अब चलिए हम इसको कर लेते हैं और आपको चेक करके दिखाते हैं किस तरह से काम करते हैं चलिए इसका लेक जो है बड़ा हो गया थोड़ा मैं छोटा कर देता हूं काटकर और मैं चलिए अब अब इससे मैंने सोल्डरिंग कर लिया दोस्तों आप देख सकते हूं तो दोस्तों सोल्डरिंग हो चुका है अब हम इसको सेट करके आपको पावर देखे में पानी गरम करके आपको दिखाता हूं कि किस तरह से काम कर रहा है रहा है इन्सा्ते कि अहलों को मैं निखे सकते को दिया आप मैं समस्हे पावार देखे पानीगराम कर्के चेक करता हूं कि ugit सही चल रहा है या साथते हैं तो चलिए हम इसमें पावाlast दे देते हैं तो मैं पावार दे चुका हूं चलिए हम पावर बटन को ओन कर देते हैं और चलिए यह स्टार्ड हो गया यह और यहां पानी गरम हो रहा है अब देख सकते हो और यह स्टार्ड हो चुका है दोस्तों हुआ है कि जैर्फा ढ ungef कर नरको दिखाते हैं कि इया कि है इन्ट से ज़िए चल रहा है या 40 हो जाती है कि कि तब देख सकते हो फेंस पानी गराम हो चुका है आप अच्छा से दिखानी इस कर रहा हूं यह पानी गराम हो चुका है और ढली इ thirty तो यह सोट होने वाला नहीं है कि इसमें दूसरा कोई परबलम नहीं है इस तिरीप आईजीबीटी सौट हो गया था लेकिन हम ज्यादावाट का लगा दिये हैं अब यह सौट नहीं होगा तो मेरा वीडियो आपको कैसा लगा मेरे वीडियो से आपको कुछ चीखने मिला या